व्रत में एक बार paratha बनाकर खा लेंगे तो बार बार भूख नहीं लगेगी। इसे बनाने के लिए मैंने सिंघाड़े के आटे का यूज किया है। उबला ग्रेट किया हुआ आलू, मसालों में काली मिर्च पाउडर और sendha namak, बस मिक्स कर देना है और जरूरत के अनुसार पानी यूज कर लेना है। इसका एक सॉफ्ट डो हाथों से ही बना लेना है। इस आटे को बिल्कुल भी रेस्ट नहीं देना है। तुरंत ही लोई बना लें और घी लगाते हुए इसे बेल लें। गरम तवे पर दोनों साइड से सेक लें और देसी घी लगाते हुए paratha बना लें, चाहे तो ऑयल का यूज कर लें। इसे दही या हरे धनिए की व्रत वाली चटनी के साथ सर्व कर लें। बहुत ही सॉफ्ट बने हैं। इस नवरात्रि इसे बनाकर जरूर देखें।